ही हाई गाईस विल्कम बैक टू माई चैनल स्वागत है आपका मेरे चैनल में मैं हूँ आप सब की अपनी रिशिका आज का जो दिन है वो हर दिन की तरह बहुत ही खास और स्पेशल है क्योंकि मैं स्टाइट में यही कहती हो कि आज का दिन बहुत ही खास है तो हर दिन खास ही होता है So last February मेरी मम्मी पापा की anniversary थी पचासवी साल गिरा थी तो उस टाइम मैंने अपना हैर कलर कराया था और ये हैर कलर पूरी तरीके से फेड हो चुका है So मैंने सोचा कि क्यों ना आज अपने बालों को कुछ नया लुक दिया जाए So कुछ मेरे पास options हैं कि मुझे ऐसा चाहिए So मैं अभी जा रही हूँ salon एक उस salon में जा रही हूँ जहां पर मैंने last time hair color कराया था And अगर मैं जो चाहती हूँ वैसा वो agree होते है करने के लिए Then okay, otherwise मैं कहीं और भी visit करना चाहती हूँ So let's see कि क्या होता है और कैसा करवाती हूँ मैं इस बार मुझे बहुती subtle color में जाना है यह बक्री जैसे जो दिख रहा है मुझे इस बार बिल्कुल नहीं चाहिए Length कम नहीं करवाना, hair cut भी थोड़ा सा चाहिए क्योंकि अभी हाल फिलाली मैंने hair cut लिया था सो अभी मैं जा रही हूँ तो मैं चाहती हूँ कि आप भी चलिया और देखती हूँ कि कौन से salon में करवा रही हूँ किस से करवा रही हूँ और कैसा color करवा रही हूँ So stay tune So अभी मैं जो hair color कराने वाली हूँ इसका नाम है बालिया मेरे बाल बहुत होड़ा दामेज होके हैं तो मेरे हैर कलर का प्रोसेस स्टार्ट हो गया था मैंने बोला था कि मेरे पास time थोड़ा कम है तो दो लोगों ने मिलके hair color स्टार्ट किया So पहले ये pre-lighting हो रही थी I guess So I am decided कि मुझे कौन सा color करवाना है and color का process भी स्टार्ट हो चुका है खुशी की बात ही है कि जो मेरे color कर रहे हैं वो भी बहार से है and तो फिर और भी trust you know build हो जाते है कि हाँ आप और अच्छा color होने वाला है So आप मुझे बताईये कि अभी जो मेरे बाल का treatment होने वाला है and color होने वाला है क्या हो रहा है क्या हो रहा है ये तो ये अच्छा लगेगा मुझे पर अच्छा लगेगा अभी ये मुझे कह रहे कि अच्छा लगेगा तो let's see final results क्या होता है अभी क्या हो रहा है मेरे बाल में अभी process है अभी application कर रहे है oh okay अभी process है Baliaz का application चल रहा है so let's see अभी और कौन-कौन सा process बत किये में दिखाती रोंगी so stay tuned कि आगे के जो बाल थे वो कलर करना स्टार्ट किया थो मैंने उनको बहुत अच्छे से समझाया था कि जैसा मैंने फोटो दिखाया वैसी इकडम सटल कलर होना चाहिए तो बहुत पेशिन्स के साथ मेरा कलर कर रहे थे यह मुझे बहुत अच्छा लगा ऐसा नहीं था कि जल्दी निप्टा दे ऐसा नहीं हुआ आगे का पोशन था तो जन से मेरी बात हुई तो जिन्होंने स्टार्ट किया था उन्होंने आगे का पोशन किया कि वह बिल्कुल सिमिलर लगना चाहिए थोड़ा सा भी अलग ना लगे इसलिए वैसे कि और उन्होंने अच्छा है उसके बाद मेरे रूट्स पे भी कलर किये गए ताकि बिल्कुल रियल लगे मेरा बाल जो है वो रूट से लेके नीचे तक दिखे उसके बाद जब मैं हैरवाश के लिए गई तो मैंने का चल क्या रहा है बॉस मुझे समझ में नहीं आ रहा था यह ऐसा रहने वाला है किया मैंने ऐसा फोटो तो नहीं दिखाया था थोड़ा पेशिंस रखे प्लीज हम कर रहना हमें करने दीजे जब हो जाएगा तो हम आपको दिखाएंगे और फिर आप मुझे बताना कि अपको कैसा लग रहा है अगर कुछ नहीं होगा तो फिर हम करेंगे तो फिर भी मैं शान्ती लेकिन डर बहुत लग रहा था मुझे क्या होने वाला है क्या क्या क्रीम कॉन सा क्या क्या चीज़े मिक्स करके मेरा हैर वाश किया और फिर द्रायर के लिए एक यह लेकर आए कि बाल डाय करना यह उधर से अंलाइट आ तो फिर मैंने तेखा वह वह एसी मुझे एक ब्लॉंड सा दिख रहा था बार बार मैं पूछ रही ती तो उन्होंने का कि रिलाक्स, मुझे करने तो एक बार राय और उधर से लाइट आ रही है इसलिए आपको ऐसा लग रहा है तो मैंने का ठीक है देखते हैं बट जैसे जैसे ड्राय हो रहा था मेरा बाल मेरे अंदर वैसे वैसे लग रहा था साटिस्फेक्शन लेवल एक दीरे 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 जब फोटो इखाया प्रत क क्या आपको आपको एक अंदर ठीक है तो मैंने उन्हें ऑपको यही हुड रहा था मैं अन्हे आपको यही हुड था बाल होन्या दीरे अंदरों अ भील पाघन दीखाया था प्लेंट करेम ट्फोटों मॉजे सेस्ग्म बास भील देखे यार तो एक थैंक्यू बोलना तो बनता ही है और बोलना चाहिए जिसने काम किया उसको अप्रिशेट भी करना चाहिए भई कि आपने बहुत-बहुत बहुत जादा अच्छा काम किया है थैंक्यू फो मच्छ बहुत अच्छा लग रहा है यह सब होने के बाद मैंने थोड़ा पीछे सभी फ्लाउंट किया कि देखू कैसा लग रहा है इस जैसे चाहिए था वैसे ही लग रहा है यह मैंने करवाया है हर्शा एंड राकेश सलोन में जाके बहुत ही अच्छे वहां पे जितने स्टाफ्स थे बहुत अच्छे से ब्रिफ कर थे तो आप चाहें तो एक बाद ट्राइक कर सकते हैं मतलब वहत है यह तो मैंने आप सबको कहा था कि मैं अपना फाइनल लुक दिखाऊंगी यही है मेरा फाइनल हैर कलर मुझे इस बार ना सब कुछ बहुत सटल चाहिए था बहुत ब्राइट कलर नहीं चाहिए था इस बार मैंने एक दम सटल रखा है ताकि बहुत नाच्रल लगे पिछली बार थोड़ा सा ब्राइट हो गया था तो हर आउटफिट के साथ हर सीन के साथ वो हैर कलर नहीं जा रहा था इसलिए इस बार मैंने ये वाला कलर चूज क्या और बहुत टाइम लगा कर वाने में आई गेस तीन गंटे बहुता थीन गंटे लगे करवाने में और जिनोंने मेरा खिया, उनका नाम था मनोच और उन्होंने वाकिए में बहुत ही अच्छा काम किया, बहुत पेशिंस के साथ किया जैसा मैंने पिक्चर दिखाया था कि ऐसा पिक्चर चाहिए, as it is उन्होंने वही कलर करके दिया मुझे और मैंने हर्शा एन राकेश में करवाया जो कि लोखनवाला में है बस यही होगी कि यही है मेरा फाइनल लुक अब आप सभी मुझे कमेंट करके बताना कि यह हैर कलर आपको मेरे उपर कैसा लग रहा है यही वीडियो होता है यही पर समाप्त अगर मेरे चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना बगल में जो लाल गंटी दिख रही है उसे प्रेस करना ताकि मेरे जितने भी अपडेट्स हो वो सबसे पहले आप तक पहुँचे और बहुत जल मिलूँगी नेक्स व्लॉग में तब तक यह कहुँगी कि अपना ख्याल रखे स्वस्त रहें मस रहें और जबर्दस रहें टेक केर बाबाई लव यू ओल